सुप्रभात बच्चों, केंद्रीय विद्यालय बरगढ़ के ई लर्निंग लेसन कैप्सूल सत्र 2020-21 में आपका स्वागत है। मैं Subrat Pradhan, प्राथमिक शिक्षक, आपको दू, कक्षा दूसरी का हिंदी पढ़ाता हूँ। बच्चों, हमें इस कैप्सूल में दो हिस्से मिलेंगे, एक है वीडियो के रूप में और दूसरा है एक नोट्स। आप सबसे निवेदन है कि आप इन सब चीज़ों पर ध्यान दें। तो बच्चों, ये जो वीडियो है इसको थोड़ा आप ध्यान से देखना और साथ में मैं एक नोट्स भी दिया हूँ, उसके बाद आप नोट्स को देख के अपनी क्लास का कॉपी में उसको लिखना। बच्चे, पिछले क्लास में हम पढ़ रहे थे अधिक बलवान कौन, ये कहानी। कहानी तो मैंने आपको समझा दिया था, बहुत मज़ेदार कहानी था ये, हम सब समझ चुके थे, उसका शब्दार्थ भी लिख चुके थे और उसके हम कहानी का जो अर्थ क्या था हम वो कहानी भी समझ चुके थे। ठीक है, तो बच्चों आज हम इस कहानी के कुछ प्रश्नों के उत्तर को के बारे में बात करेंगे। ठीक है, कुछ प्रश्न है, देखो नीचे लिखे प्रश्नों के उत्तर लिखो। जो पहला प्रश्न है, एक बार किस किस में बहस छिड़ गई? आप याद करो, ये सबसे स्टार्टिंग में है। इस कहानी में बताओ कि एक बार किस किस में बहस छिड़ गई। उत्तर क्या है? बहुत ही आसान उत्तर है ये कि एक बार हवा और सूरज में बहस छिड़ गई, क्योंकि हवा और सूरज ही के बीच में बहस छिड़ गई। दूसरा है, दूसरा सवाल है, ध्यान से सुनो, देखो सुनो, कौन अपने आप को ज्यादा बलवान समझता था? बताओ मुझे, कौन अपने आप को ज्यादा बलवान समझता था, सूरज या हवा? हवा। हवा जो था उसको बहुत घमंड था ना, अपने शक्ति पर, अपने ताकत पर, तो फिर हवा अपने आप को सूरज से ज्यादा बलवान समझता था। ठीक है, जो तीसरा क्वेश्चन देखो, हवा की नजर किसके ऊपर पड़ी? हवा के ऊपर किसके ऊपर, हवा की नजर किसके ऊपर पड़ी? तो बताओ, उस समय वहां पर कौन जा रहा था? कि हवा की नजर एक आदमी पर पड़ी। किसके ऊपर पड़ी? आदमी पर, आदमी पर पड़ी। उसको देखने के बाद ही तो दोनों फिर डिसाइड किए थे, ये सोचे थे कि हम क्या करेंगे। ठीक है, तो हवा की नजर एक आदमी पर पड़ी। देखते हैं अगला सवाल, चौथा सवाल है, हवा चलने से आदमी की क्या उड़ गई? बताओ मुझे, जब हवा चलने लगी तो आदमी क्या पहना हुआ था, उसका क्या उड़ गई? हाँ, हवा चलने से आदमी की टोपी उड़ गई। ठीक है, ये तो आपको याद है, जब हवा चलने लगी तो उसकी जो सिर पे टोपी था पहना हुआ था, टोपी सिर पे ही पहनते हैं ना कि हाथ पे? नहीं, सिर पे। ठीक है, तो आदमी जो सिर पे टोपी पहना हुआ था वो टोपी उड़ गई। अगला सवाल देखो, पांचवा सवाल, ज्यादा हवा चलने पर आदमी क्या करने लगा?
ज़्यादा हवा चलने पर आदमी क्या करने लगा? बताओ तो क्या करने लगा? ज़्यादा जब हवा चल, जब पहले थोड़ा कम कम हवा चल रही थी तो उसकी टोपी उड़ गई, लेकिन जब बहुत तेज से हवा चलने लगी तो क्या किया, ज़्यादा हवा चलने पर आदमी ने अपने दोनों हाथों से कोट को लपेट कर रखा। ठीक है, अपने दोनों हाथ, हाथों से मतलब जो अपना कोट है उसको वो पूरा पकड़ कर रखा, तो आप वो कोट उड़ नहीं पाया। ठीक है, आप जब भी हवा तेज चलते क्या करते हो, अपने कोट या जो जैकेट पहने रहते हो उसको आप जोर से पकड़ लेते हो तो फिर वो उड़ नहीं पाता है। ठीक है, अगला सवाल देखो। तो फिर बच्चों देखो आप अगला सवाल, छठा सवाल, जब सूरज की गर्मी ज़्यादा बढ़ी तो आदमी ने क्या किया? याद करो, याद करो। पहले तो हवा ने अपना पूरा ताकत दिखा दिया, आदमी की टोपी उड़ गए, फिर अपना वो कोट को पकड़ लिया, फिर हवा कुछ नहीं कर पाई। और उसके बाद जब सूरज की गर्मी ज़्यादा बढ़ी तो फिर आदमी क्या किया? जब पहले कम कम बढ़ी थी तो क्या किया, अब आदमी ने अपना बटन खोल दिया था। लेकिन यहाँ क्वेश्चन क्या है, जब सूरज की गर्मी ज़्यादा बढ़ी, जब सूरज की गर्मी ज़्यादा बढ़ी तो आप क्या करते हो अक्सर, जब आपने बहुत गर्मी लगती है तो अपने जैकेट पहने, अपने कोट पहने हो तो उसको खोल दोगे। ठीक है, तो यहाँ पर सूरज की गर्मी ज़्यादा होने पर आदमी ने अपना कोट उतार दिया। क्यों उतारा? ताकि उसको ज़्यादा गर्मी ना लगे। ठीक है, तो गर्मी से बचने के लिए जब ज़्यादा गर्मी होने लगी तो आदमी ने अपना कोट को उतार दिया और हाथ में पकड़कर चलने लगा। ठीक है, अब बताओ, जब हवा और जो सूरज के बीच में शर्त थी कि कौन कोट खुल पाएगा, कौन खोला? सूरज ने खोल दिया। तो देखो आखिरी सवाल इसी के ऊपर है कि आखिर में किसकी जीत हुई? ये तो आपको समझ में आ गया कि आखिर में सूरज की जीत हो गई, क्योंकि वो आदमी के कोट खोलने में सफल हो गया। हवा इतना तेज चला लेकिन फिर भी वो कुछ नहीं कर पाया। ठीक है, तो ये तो बच्चों कुछ प्रश्न थे जिसको हम अभी कर चुके हैं हल। अब देखते हैं आगे क्या है। देखो, विलोम शब्द लिखो। विलोम शब्द मतलब क्या? विलोम शब्द मतलब है उल्टा अर्थ वाले शब्द, उल्टा, विपरीत, जिसको आप इंग्लिश में कहते हो ऑपोजिट वर्ड। आप इंग्लिश में पढ़े हो ना, वैसे ही हिंदी में होता है विलोम शब्द। एक शब्द होता है उसका उल्टा अर्थ, ऑपोजिट में क्या होगा। देखो जैसे कि कुछ शब्द से इस कहानी में इसको मैं लिया हूँ। एक यहाँ शब्द है अधिक। अधिक मतलब क्या? ज्यादा। उसका विलोम शब्द क्या होगा? कम। क्या होगा? कम। ज्यादा कम या फिर अधिक कम। ठीक है, देखो आगे एक और शब्द है बलवान। बलवान को हम और क्या भी लिख सकते हैं? ताकतवर। मतलब बलवान और ताकतवर दोनों सेम समान अर्थ वाले शब्द है। इसका विलोम क्या होगा?
जिसका ताकत कम हो, जिसका बल कम हो, तो फिर कमजोर। क्या कहेंगे उसको? कमजोर। तो बलवान और ताकतवर जो है उनका विलोम शब्द होगा कमजोर। आप लोग समझ रहे हो ना? हाँ, ध्यान से सुनो, ठीक है। आगे एक और शब्द था फायदा। फायदा मतलब क्या होना? लाभ होना, प्रॉफिट होना, ठीक है, लाभ होना। उसका उल्टा क्या होगा? फायदा का विलोम शब्द है नुकसान, ठीक है, फायदा नुकसान। देखो आगे एक और शब्द है शुरू। शुरू मतलब शुरुआत, कुछ आरंभ करना, कुछ स्टार्ट करना, इसे कहते हैं शुरू। उसका उल्टा क्या होगा? उसका विलोम क्या होगा? खत्म या फिर अंत, ठीक है। आप कुछ काम शुरू करते हो फिर खत्म करते हो, तो फिर शुरू होगा, शुरू का विलोम होगा अंत या फिर खत्म, ठीक है। देखो एक और शब्द है यहाँ, खोलना, ओपन करना, खोलना। उसका क्या होगा विपरीत, मतलब विलोम शब्द बंद करना, ठीक है, उसका विपरीत होगा बंद करना, वो तो खोलना बंद करना, ठीक है। इतना समझ में आ गया विलोम शब्द क्या होता है? विलोम शब्द मतलब है विपरीत शब्द, मतलब उल्टा अर्थ वाले शब्द। अब आगे चलते हैं। अच्छा बच्चों, हमने तो इस कहानी में ये पढ़ लिया कि हम जान गए कि हवा और सूरज में दोनों में से किसमें कितना ताकत है, ठीक है। यहाँ देखो, यहाँ मैं कुछ और यहाँ चित्र दिया गया है, हम दोनों थोड़ा कंपेयर करेंगे किसमें कितना ताकत है, ठीक है। देखो तो यहाँ जो पहला चित्र है शेर, दूसरा है हाथी। अच्छा, शेर और हाथी के बीच में किसका ताकत ज़्यादा है बताओ मुझे, आपको क्या लगता है? अगर दोनों में लड़ाई होगी तो कौन जीतेगा, शेर या फिर हाथी? अच्छा देखो, शेर क्या है, वो किसी को काट सकता है, मार सकता है, खा सकता है, ठीक है। उसके लंबे लंबे नाखून होते हैं, लंबे लंबे दांत होते हैं, तो वो किसी भी मतलब जानवर को काट कर खा सकता है। लेकिन सामने भी कोई छोटा मोटा जानवर नहीं है, हाथी है। हाथी शरीर बहुत बड़ा, लंबा चौड़ा, मोटा, बहुत भारी, इतना ताकत है उसके शरीर में, हाँ कि नहीं भाई? जंगल में सबसे जो बड़ा जानवर होता है वो तो हाथी ही तो होता है, तो बताओ मुझे। लेकिन हाथी काट नहीं सकता और शेर बहुत बड़ा नहीं है, अगर मतलब हाथी के मुकाबले शेर इतना बड़ा नहीं है, लेकिन शेर के अंदर भी बहुत ताकत है, ठीक है। तो दोनों के बीच में आपको लगता है कि किसका ताकत ज़्यादा है? ये काट सकता है जाके हाथी को, लेकिन हाथी अगर अपना पाँव उठा के शेर के ऊपर डा-, डाल दिया, मतलब शेर भी मर जाएगा। तो आप सोचो दोनों में से ताकतवर कौन है, ज़्यादा ताकतवर? सोचो सोचो, आप सोचो, ओके, मुझे बताना, मैं नहीं बताऊंगा ये कि आपको शेर ज़्यादा ताकतवर लगता है या फिर हाथी, ठीक है। दोनों ही बहुत ताकतवर है, लेकिन आपको पता करना है कि किसका ताकत ज़्यादा है, ठीक है। थोड़ा आगे चलते हैं।
हाँ, यहाँ देखो एक और आ गया, गर्मी और सर्दी, ये दो ऋतु है, जो सीजन है, इसमें से कौन ज़्यादा ताकतवर है बताओ मुझे। गर्मी में तो आपको पता ही है कितनी गर्मी होती है, मतलब सूरज इतना तप जाता है कि मतलब हम बाहर निकल नहीं पाते हैं, पेड़ पौधे सूख जाते हैं, पानी सूख जाता है, हम घर के अंदर रहते हैं, पंखा कूलर एसी चला कर रहते हैं। देखो पता गर्मी बहुत ताकतवर है, हाँ कि नहीं? कोई भी उसके आगे हार मान जाता है। अब आ जाओ सर्दी, सर्दी में क्या है? सर्दी जब होती है, इतना सर्दी होती है कि आप लोग तो, तो कभी-कभी दो तीन दिन तक नहाते भी नहीं हो, हाँ कि नहीं? नहीं नहीं नहाते, अच्छे बच्चे हैं। कभी-कभी हम क्या करते हैं, गर्म पानी से नहाते हैं, क्योंकि सुबह सुबह या फिर रात को इतनी ठंड लगती है कि हम सुबह उठने का मन ही नहीं करता। जब हम देखो हम रजाई के अंदर, कंबल के अंदर सोने का मन करता है, और जैकेट, स्वेटर, मफलर, हाथ में ग्लव्स बिना लगाकर हम बाहर निकल ही नहीं सकते हैं। हम इंतज़ार करते हैं कि कब सूरज आएगी, दिन होगा, तब जाके थोड़ा अच्छा लगेगा। तो देखो सर्दी के भी बहुत ताकत है। तो गर्मी सर्दी दोनों को अगर हम देखेंगे तो बताओ मुझे किसकी ताकत ज़्यादा होगी? बताओ बताओ, कौन ज़्यादा पावरफुल है, कौन ज़्यादा बलवान है, किसके पास ज़्यादा ताकत है, कौन किसको हरा सकता है, बताओ मुझे। गर्मी या फिर सर्दी? गर्मी का क्या है, वो गर्म करता है बहुत, और सर्दी का है वो ठंड करता है। तो वैसे आप लोगों को बताओ मुझे कि आप लोग सोचो कि आपको कौन सा ज़्यादा मतलब डर लगता है, आप गर्मी से आपको दिक्कत होती है या फिर सर्दी से? जिससे आपको मतलब डर लगता है या फिर जो आप सह नहीं सकते हो, आपके लिए वही ताकतवर होगा। ठीक है, आप सोचना और मुझे बता। तो बच्चों यहाँ तो ये आज का ये ख़त्म हो चुका है। हमने क्या क्या सीखे बताओ पहले। हम सबसे पहले सीखे कुछ प्रश्न के उत्तर लिखे, ठीक है। सबसे पहले हम कुछ प्रश्न के उत्तर लिखे, ये देखो, ठीक है। उसके बाद हमने विलोम शब्द के बारे में सीखा। विलोम शब्द मतलब विपरीत शब्द, जो कि उल्टा अर्थ वाले शब्द। और आखिर में हम कुछ जानवर के मतलब कौन कौन कितना ताकतवर है ये पढ़ा, शेर और हाथी में, और शेर गर्मी और सर्दी में। आशा करता हूँ बच्चों कि आपको समझ में आया होगा। आप इस वीडियो को ध्यान से देखो और जो साथ में नोट्स दिया गया है उसको आप देखना और वहीं से आप अपने क्लास वर्क कॉपी में लिखना। ठीक है बच्चों, धन्यवाद।